नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मात्र एक कप गेहूँ के आटे से बनाए जाने वाले चटपटे नमकीन मठरी। पापड़ी बोले या मठरी बोले, दोनों में से आप इसे कुछ भी बोल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ली हूँ एक कप गेहूँ का आटा। आटा को हमें छान के लेना है क्योंकि बरसात की वजह से आटा, मैदा, बेसन में इस टाइप से देख रहे हैं गोल गोल सा बंध जाता है। तो आप इसे अच्छे से छान के लें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको आज का वीडियो बहुत ही पसंद आने वाला है और आप भी इस तरीके की चटपटे नमकीन घर में ही एकदम सस्ते में ढेर सारा बना के रख पाएंगे। आटा को बहुत अच्छे से चाल के ले ली हूँ। अब इसे रख देती हूँ साइड में। और साइड में रखने के बाद अब मैं बताती हूँ कि आज का जो नमकीन पापड़ी मैं बना रही हूँ बिल्कुल अलग तरीके से। तो यहाँ पर ली हूँ जितना हमारा गेहूँ का आटा है उसका आधा से भी थोड़ा सा कम सूजी। आप इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं और चाहे तो सूजी को बारीक करके भी डाल सकते हैं। तो चलिए सूजी को थोड़ा सा बारीक करके, जैसा चावल का आटा होता है बिल्कुल उतना ही करके इसमें डाल देना है हमें। तो देखिए सूजी को थोड़ा बारीक कर ली हूँ क्योंकि सूजी हमारा मोटा वाला था इसके लिए। अब इसे भी हमें आटे के साथ ही रख लेना है। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही नोटिफिकेशन बेल को क्लिक ज़रूर कर लीजिएगा, तभी अगला वीडियो हमारा आपके पास जा पाएगा। अब इसे साइड में रख देती हूँ। अब इसमें हमें डालना होगा कुछ मसाला। तो यहाँ पर ले ली हूँ वापस से वही मिक्सर जार और इसमें देखिए कि क्या मैं डाल रही हूँ। आज का जो नमकीन पापड़ी है एकदम बिल्कुल अलग तरीके से बना के दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा को छोटा-छोटा टुकड़ा में कट करके डाली हूँ और यहाँ पर 10 से 12 15 आप ले लें कड़ी पत्ता। तो कड़ी पत्ता भी इसी के साथ डाल दी हूँ। अब यहाँ पर ले रही हूँ चार हरी मिर्ची। हरी मिर्ची का डंठल हमें निकाल लेना है और इसे भी छोटा-छोटा टुकड़ा में कट करके डाल लेना है। और इसका क्या करना है फ्रेंड कि हमें दरदरा सा इसे पीसना है, बहुत ज़्यादा इसे बारीक नहीं करना है, दरदरा सा हो जाए। तो चलिए यहाँ पर देखिए मिर्ची को भी अच्छे से कट कर लेती हूँ। ये पापड़ी जो है आप चाय के साथ ले सकते हैं, हल्का फुल्का भूख है बच्चों को दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा। और इसे आप एक महीना तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए अब इसे थोड़ा सा दरदरा हल्का हल्का सा मिक्सी को रोक रोक के एक से दो बार चला लेने से इस तरीके से आपको दरदरा सा मिल जाएगा पेस्ट। देखिए बहुत ज़्यादा इसे बारीक नहीं कीजिएगा, जिससे कि पता चले जब आप मठरी बना रहे हैं तो पता चले कि इसमें ये सब मसाला डला है, इसे देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा। अब आटे में डाल लेती हूँ सारे मसाले को।
तो देखिए यहाँ पर डाल ली हूँ। अच्छे से यदि जार से ना निकले तो आप जब इसे गूँथेंगे तो जार में थोड़ा पानी डाल के आप ले सकते हैं। तो चलिए अब इसमें डालना है हमें स्वाद के अनुसार नमक। तो फ्रेंड्स आप काला नमक और सादा नमक दोनों मिक्स करके डालिएगा तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा। इसमें डालना है आधा छोटा चम्मच जीरा। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर, जिससे कि बहुत प्यारा सा इसमें कलर आ जाए। बस थोड़ा सा ही डालना है कलर के लिए, क्योंकि लाल मिर्ची का इस्तेमाल इसमें नहीं कर रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स और ये अजवाइन, एक छोटा चम्मच अजवाइन हमें डालना है। तो अजवाइन जब भी आप डाल रहे हैं तो हाथ से इस तरीके से रगड़ के डालें, इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें डाल रही हूँ आधा नींबू का रस। आप इसके जगह पे अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं। एक बार आप नींबू का रस, करी पत्ता वगैरह डाल के आप मठरी बना के देखें, आपको इतना इसका टेस्ट पसंद आएगा कि आप जब भी मठरी ख़त्म होगा आप झटपट से वापस से इसे बनाना चाहेंगे। इतना टेस्टी बनता है और एकदम अलग स्वाद का बनेगा। आप चाहें तो इसमें एक दो चम्मच बेसन भी डाल सकते हैं। अब सारे चीज़ को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब इसमें डाल रही हूँ तेल। तो यहाँ पर मैं रिफाइंड तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो देखिए जो घर का चम्मच होता है उस चम्मच से आपको इसमें तीन चम्मच रिफाइंड तेल डालना है। तो ये बड़ा चम्मच है तो इसमें डेढ़ चम्मच डालूँगी तो उसके बराबर ये तीन चम्मच हो गया। अब अच्छे से हमें मोइन करना है, इसे मिक्स करना है। आप मिक्स करके देख लेंगे अच्छे से, आपको आटा में लगे कि हाँ चारों तरफ से अच्छे से हो चुका है तो छोड़ दीजिएगा, कम लगेगा तो थोड़ा आधा चम्मच तेल आप और डाल सकते हैं। ऐसे ये तीन चम्मच तेल में बहुत अच्छे से हो जाता है एक कप आटा। तो बहुत अच्छे से मल मल के आटे को अच्छे से मोइन कर लीजिएगा, नहीं तो ये खस्ता उतना नहीं बनेगा जितना खस्ता आपको चाहिए होगा। अब आटा हमारा तैयार हो चुका है, देखिए बंध भी रहा है। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका टाइट डो हमें लगाना है, बहुत ज़्यादा लूज नहीं करना है। तो चलिए इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाती हूँ और आटा को एक जगह करते जाना है इस तरीके से। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। इसी तरीके की अच्छी अच्छी सी रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आती रहूँगी, जो कि एकदम घर बैठे ही आप तरह तरह के नमकीन पापड़ वगैरह बना के तैयार कर सकते हैं। हमारे चैनल पर आपको बहुत सारा पापड़ का भी रेसिपी मिलेगा। तो देखिए आटा को कुछ इतना टाइट लगाई हूँ। अब इसे ढक के पाँच मिनट तक हमें छोड़ देना है, जिससे इसमें जो सूजी है थोड़ा फूल के आटा और भी अच्छे से टाइट हो जाए।
यहाँ पर पाँच मिनट हो चुका है रखे हुए। अब देखिए आटा देखिए कितना टाइट हो गया है, क्योंकि इसमें जो सूजी रहता है, जो एक्स्ट्रा पानी है, सूजी अच्छे से पी जाता है, अपने अंदर समा लेता है और आटा एकदम टाइट हो जाता है। अब क्या करना है, इसे फिर से वापस से थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए इस तरीके से मसल मसल के, क्योंकि मठरी खस्ता भी बनना चाहिए और अब बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगना चाहिए। इसके लिए आटा को अच्छे से मसल मसल के आप सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर बड़ा बड़ा सा दो लोई बनाई हूँ, क्योंकि हमारा एक कप ही आटा है तो दो लोई ले ली हूँ इस तरीके से। आप चाहे तो ज़्यादा आटा का भी मठरी बना सकते हैं, नमकीन बना सकते हैं। जो बचा हुआ आटा उस पर ढक्कन लगा के रखें। अब बेलना है, बेलने के लिए पतला करके बड़ा सा रोटी बना लेती हूँ। देखिए कोई दिक्कत नहीं होगा, ये आराम से बेल जाता है। इस पर आपको कोई सूखा मैदा, सूखा आटा कुछ भी नहीं लगाना है, सीधा सीधा आप बेल के तैयार कर लें। तो इसे बेलते हुए एकदम पतला कर ली हूँ। देखिए बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, क्योंकि ये गेहूं का आटा का है, बहुत ज़्यादा मोटा रखने का कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए कुछ इस इतना है, देख पा रहे हैं, रोटी के इतना ही इसे मोटा रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखी हूँ। अब ग्लास से चाहे कटोरी से चाहे आप कोई भी कटर से इसे गोल गोल शेप में काट ले। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मठरी को आज छोटा छोटा नहीं बना रही हूँ, क्योंकि इस टाइप का जो मसाला वाला होता है मठरी, ये थोड़ा बड़ा साइज का ही अच्छा लगता है। तो देखिए इसी तरीके से आपको सारे मठरी को कट कर लेना है और जो ये बचा हुआ आटा है, जो आटा बचा हुआ उसके साथ वापस से फिर आप बेल के बना सकते हैं। अब क्या करना है, हमें मठरी में थोड़ा थोड़ा सा कट लगा देना है इस तरीके से। तो आप चाहे तो कट लगा सकते हैं, चाहे तो आप छोटा छोटा सा इसमें होल कर सकते हैं, जैसे हम लोग कांटा वाला चम्मच से करते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो कट लगाने से क्या होता है कि यदि मठरी आपका मोटा भी रह गया है तो कोई दिक्कत नहीं है इसे पकने में, क्योंकि इसके बीच में बहुत अच्छे से तेल समा जाएगा और ये खस्ता बन जाएगा। तो चलिए सारे मठरी बना के यहाँ पर तैयार कर ली हूँ। अब चलिए आपको फ्राई करने का तरीका बताती हूँ। मठरी फ्राई करने के लिए तेल हमें मीडियम गरम चाहिए, बहुत ज़्यादा तेज़ गरम तेल में नहीं डालना है, नहीं तो ये खस्ता नहीं होगा। फ्रेंड्स ये गेहूँ के आटे की मठरी है। गेहूँ के आटे की मठरी आप बनाएंगे तो थोड़ा सा आपको फ्राई करने का भी तरीका है, वो भी अच्छे से समझना पड़ेगा, नहीं तो क्या होता है कलर ये चेंज कर लेगा लेकिन ये खस्ता नहीं होगा। मैदा का रहता है मठरी तो वो बहुत जल्दी खस्ता हो जाता है, लेकिन गेहूं के आटे में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो मीडियम आंच पे आपको अच्छे से फ्राई करना है, अलट पलट करते हुए। मठरी में हल्का सा गुलाबी गुलाबी सा कलर चढ़े इतना देर तक।
एक बार में जितना आ जाता है उतना डाल के और इस हल्का फुल्का सही से हिलाते रहें। और एक तरफ से बहुत समय तक नहीं छोड़ना है, अलट पलट करते हुए आपको फ्राई करना है। जो तेल में उबाल आ रहा है, उबाल शांत हो जाएगा तो आप समझ लीजिएगा कि मठरी हमारा फ्राई हो गया है। और जैसे जैसे मठरी ठंडा होता है एकदम खस्ता हो जाता है। जब मठरी गर्म रहता है तो आपको लगेगा कि ये नरम है, लेकिन जब ये ठंडा होगा तो बहुत अच्छे से ये खस्ता हो जाएगा। तो चलिए सारे मठरी को पलट ली हूँ। वापस से इसे एक से दो बार अलट पलट करके फ्राई करना है। तो चलिए मठरी को फ्राई करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए अब मठरी में कलर चढ़ चुका है, आप देख पा रहे हैं हल्का हल्का सा गुलाबी गुलाबी सा आपको लग रहा होगा। एक बार के मठरी फ्राई करने में पाँच मिनट का टाइम लगता है, उससे ज़्यादा नहीं लगता है। अब गैस के आँच आप कैसा रख रहे हैं इस पे निर्भर करता है, तो आँच को बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है। तो चलिए अब मठरी को निकाल लेती हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मठरी, एकदम मसालेदार और एकदम खस्ता बनके तैयार होता है। तो इसी तरीके से आप बना के रख सकते हैं घर में सस्ते में। तो चलिए सारा बना के फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बनके तैयार है हमारे गेहूँ के आटे की मठरी। खाने में इतना टेस्टी है, इतना टेस्टी है कि पूछिए नहीं। हर बार के मठरी से ज़्यादा टेस्टी इस ये वाले मठरी लगेंगे, क्योंकि इसमें एकदम अलग मसाला डाली हूँ। ऐसे मठरी की रेसिपी तो मैंने बहुत बार आपको दिया है, लेकिन ये वाले रेसिपी आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.